फ्रेंड्स, आज हम हमारी first poem a house a home पढ़ेंगे। A house मीन्स एक मकान, a home मीन्स एक घर। मतलब हाउस को हम मकान और होम को हम घर कहते हैं। What is the difference between a house and a home? Discuss it with your partner, then read the poem. एक मकान और एक घर में क्या फ़र्क होता है, ये हम इस पोएम में पढ़ने वाले हैं। अपने पार्टनर के साथ डिस्कस कीजिए। पार्टनर यहाँ पर क्या होंगे? पार्टनर मीन्स होगा क्लासमेट्स या आपके फ्रेंड्स, उनके साथ में डिस्कस कीजिए। उसके बाद यह पोएम पढ़िए। तो अब मैं आपके लिए ये पोएम पढ़ती हूँ। What is a house? It's brick and stone and wood that's hard, some windows glass and perhaps a yard. Its eaves and chimneys and tile floors and stucco and roof and lots of doors. यहाँ पर जो पोएट हैं हमारे, वो क्या बोल रहे हैं कि घर, मकान क्या है, मकान क्या होता है, मीन्स हाउस क्या है। यह एक ईंट पत्थर से बना हो सकता है, हार्डवुड लकड़ी का बना हो सकता है, हो सकता है कुछ मकान जो है वो कांच के बने हों, उसकी विंडोज़ में कांच लगे हों और यार्ड भी हो। मीन्स जो हाउस है वो इन सब चीज़ों से बना होता है, बनता है। इसमें ईव्स होती हैं, मतलब ईव्स का मतलब क्या होता है, हाउस के आगे जो हमारे मकान होते हैं उसके आगे एक ऐसा सीमेंट का बना होता है छत जैसा, छत की ओर के हिस्सा जो निकला हुआ होता है ना, जिसको छज्जा या शेड जो भी कहते हैं, वो जो बना होता है उसको ईव्स कहते हैं। मतलब वो क्या बोल रहे हैं, जो शेडो देता है, जिससे हमको छाया मिलती है, ऐसा मकान के आगे जो बना होता है वो ईव्स होता है। मक-, मकान के आगे वो बने होते हैं, चिमनीज़ होती हैं, फ्लोर पर टाइल्स लगी होती हैं। स्टुको, स्टुको का मीन्स क्या होता है, जो मकान के बाहर, जो मकानों पर, घर के बाहर जो प्लास्टर होता है ना, उसे कहते हैं स्टुको, वो होता है। और छत होती है और बहुत सारे दरवाजे होते हैं। मतलब जो मकान है वो इन सब चीज़ों से मिलकर बना हो सकता है। इसमें जितनी भी चीज़ें हैं वो एक भी लिविंग थिंग नहीं है। ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, नॉन लिविंग थिंग्स हैं, और लिविंग थिंग्स एक भी नहीं है। तो जो नॉन लिविंग थिंग्स होती है उसमें फीलिंग्स नहीं होती हैं, इसलिए मकान में भी कोई फीलिंग नहीं होती है। मीन्स मकान इन सब नॉन लिविंग थिंग्स से बना हुआ होता है।
What is a home? It's loving and family and doing for others, its brother and sisters and fathers and mothers. It's unselfish act and kindly uh, sharing and showing your loved ones you are always caring. यहाँ पर पोइट क्या बोल रहे हैं? घर क्या है? यह एक लविंग एंड फैमिली मतलब प्रेम और परिवार से भरा होता है। मतलब जो घर होता है वो प्रेम और परिवार से बना होता है, जो एक दूसरे के लिए हों, मतलब फैमिली मेम्बर्स जिनसे घर बनता है। वे कौन हैं? भाई, बहन, पिता, माता, इन्हीं सबसे मिलकर घर बनता है। यह सब बिना स्वार्थ के एक्ट करते हैं और काइंडली शेयरिंग करते हैं। मतलब जैसे एक दूसरे का सुख दुख बांटना, उनका साथ देना, मदद करना आदि, ये सारे काम फैमिली मेम्बर्स करते हैं। और जो लव्ड वंस, जो प्रियजन होते हैं, उनका ख्याल रखते हैं, देखभाल करते हैं। तो स्टूडेंट्स, यहाँ हमने मकान और घर में डिफरेंस देखा। मकान ईंट पत्थरों का बना होता है और घर प्रेम और परिवार से बना होता है। मतलब जो घर होता है ये इसमें सारे लिविंग थिंग्स हैं, माता पिता भाई बहन सब लिविंग थिंग्स हैं। इसलिए जो house है वो फीलिंगलेस है और जो होम है वो फीलिंगफुल है। तो स्टूडेंट्स, आपको पोएम अच्छे से समझ में आ गई होगी। Thank you.